हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे बात करूंगी सावन सोमवार के व्रत के बारे में कि सावन के सोमवार के व्रत हैं वो किस दिन से शुरू किए जाते हैं, कितने व्रत हमें करने चाहिए और कौन-कौन इस व्रत को कर सकते हैं, व्रत में पूजन सामग्री हमें क्या लेनी है, व्रत में हमें क्या चढ़ाना है क्या नहीं चढ़ाना है बाबा भोलेनाथ पर, पूजा हमें किस समय पर करनी है, व्रत को हमें कब खोलना है, यदि माहवारी हमें आ गई है व्रत के दौरान तब हम पूजा कैसे करें, और यदि हमने घर पर पूजा की है तो उस पूजन सामग्री का हम क्या करें। तो ये संपूर्ण जानकारी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। यदि आप मेरी वीडियो पर नए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इस तरह की सभी वीडियो आप अपने फ़ोन पर देख पाएँ, कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। तो देखिए, सावन का जो सोमवार है यानी कि सावन के महीने में जो पहला सोमवार आता है उस दिन से इस व्रत को शुरू किया जाता है। बाबा भोलेनाथ को वैसे तो सावन का महीना अत्यधिक प्रिय है और साप्ताहिक दिनों में सोमवार का दिन उनको उससे भी ज़्यादा प्रिय है, क्योंकि सावन का महीना तो वर्ष में एक बार आता है और जो सोमवार का दिन है वो साप्ताहिक दिनों में हर दिन आता है, यानी कि सप्ताह में एक बार ज़रूर आता है। तो इस वजह से सावन का जो सोमवार का दिन है वो बाबा भोलेनाथ को अत्यधिक प्रिय है। जब भी आप सोमवार के व्रत कर रहे हैं तो एक दिन पहले से ही व्रत के जो नियम हैं उनको आपको पालन करना चाहिए। तो जैसे सूर्यास्त के बाद यानी कि एक दिन पहले आपको जो तामसिक भोजन है उनका आपको प्रयोग नहीं करना चाहिए। लहसुन प्याज है और अंडा मांस मछली ऐसे जो भी आप प्रयोग करते हैं तो ये चीज़ें आपको प्रयोग में नहीं लानी है। शाम के समय आप सात्विक भोजन करें और सूर्यास्त के बाद आप लहसुन प्याज का प्रयोग ना करें। संयम का प्रयोग कीजिए उस दिन, क्योंकि आपको कल व्रत करना है। व्रत वाले दिन आपको सुबह सूर्योदय से पहले आपको उठना है। उसके बाद आपको अपने घर की साफ़ सफाई करनी है। साफ़ सफाई करने के बाद जब भी आप स्नान करते हैं तो उसमें आप गंगा जल और थोड़े से काले तिल डालकर आप स्नान कीजिए, जिससे कि आप शुद्ध और पवित्र माने जाते हैं। ऐसा आप ज़रूर करें जब भी आप व्रत कर रहे हैं। और व्रत को कर रहे हैं तो उस दिन आप नीले और काले कपड़ों का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। कहते हैं कि बाबा भोलेनाथ की पूजा में नीले काले रंग के वस्त्र नहीं पहने जाते हैं। यदि आप कुंवारी कन्या हैं और पुरुष हैं तो आप सफ़ेद रंग के वस्त्र पहन सकते हैं और यदि आप सुहागिन महिला हैं तो आप कोशिश कीजिए हरे रंग के, क्रीम कलर के इस तरह के आप वस्त्र पहनिए और कोई भी कलर आप पहन लीजिए, लेकिन नीले और काले रंग के वस्त्र आप बिल्कुल भी ना पहनें।
और ये कपड़े पहनने के बाद आप पूजा करने के लिए संकल्प ज़रूर लें। जब भी आप अपने घर के मंदिर में पूजा कर रहे हैं, जो भी आपने पूजा का स्थान बनाया हुआ है वहाँ पहले से साफ सफाई कर लें, गंगा जल के छींटे लगा लें और संकल्प लें कि हे बाबा भोलेनाथ, मैं आपके ये व्रत कर रही हूँ या कर रहा हूँ, आप मेरी पूजा से प्रसन्न हो, मेरी पूजा को स्वीकार करें और मेरी मनोकामनाओं को पूर्ण करें। इस तरह से आप संकल्प लें। और जब भी आप संकल्प ले रहे हैं तो अपने दाहिने हाथ में आप थोड़ा सा गंगा जल, अक्षत और पुष्प रख लें। इस तरह से संकल्प लेकर आप व्रत को शुरू करें। जब भी आप अपने घर के मंदिर में या बाबा भोलेनाथ का शिवलिंग है आपके घर के अंदर, उसकी पूजा कर रहे हैं तो सबसे पहले गंगा जल के छींटे दें उनको। और यदि आपके पास शिवलिंग है तो आप शिवलिंग पर जलाभिषेक कीजिए। और यदि आपके पास कोई मूर्ति या तस्वीर, फोटो जो भी है तो उससे भी आप सावन के सोमवार को कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि शिवलिंग पर ही आपके सावन के सोमवार के व्रत का फल मिलता है। मन में श्रद्धा और विश्वास होना चाहिए। बाबा भोलेनाथ सबकी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। जब भी आप घर में शिवलिंग पर जलाभिषेक कर रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि अपना मुख उत्तर की तरफ रखिए और शिवलिंग का जो मुख है वो भी उत्तर की तरफ ही रखें, जिससे कि आपको पूर्ण रूप से लाभ प्राप्त हो। और जब भी आप गंगा जल से बाबा भोलेनाथ का स्नान करवा रहे हैं, उसमें कच्चा दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, इन चीज़ों से आप जलाभिषेक कीजिए। पंचामृत से आप स्नान करवाइए। कहते हैं कि बाबा भोलेनाथ को कच्चा दूध, दही, घी, ये सभी चीज़ें काफ़ी प्रिय हैं। और शहद से स्नान कराना आप बिल्कुल ना भूलें। शहद से स्नान कराने पर कहते हैं अपने रिश्तों में, घर परिवार में मधुरता आती है, मिठास बनती है एक दूसरे के प्रति। तो इस तरह से आप स्नान करवाइए। और पूजा में जो पूजन सामग्री आपको रखनी है तो आप रोली, हल्दी, कुमकुम इन चीज़ों का प्रयोग ना करें। और केतकी के फूल भी आपको नहीं लेने हैं, क्योंकि केतकी के जो फूल हैं वो श्रापित फूल हैं, बाबा भोलेनाथ के द्वारा उनको श्राप दिया हुआ है। तो आप इस तरह से इन चीज़ों को प्रयोग में ना लाएं। जब भी आप बाबा भोलेनाथ का तिलक कर रहे हैं, या तो आपके पास भस्म होनी चाहिए जिसको भभूति भी बोलते हैं, या फिर सफ़ेद रंग का जो चंदन है उससे भी आप तिलक कर सकते हैं। चंदन लीजिए, पंचामृत है आप पंचामृत लीजिए, बेलपत्र, समीपत्र, समीपत्र, भांग, धतूरा, फल फूल जो भी आपको मिलता है आप वो ले लें। लाल रंग के पुष्प बाबा भोलेनाथ को पसंद नहीं हैं। लाल रंग के पुष्प में बाबा भोलेनाथ को केवल कमल का जो फूल है वो ही पसंद है। यदि आपके पास कमल का फूल है तो कमल के फूल को आप चढ़ाइए, या फिर सफ़ेद रंग के जो फूल होते हैं, भांग के, आक, धतूरा, इनके फूल आप चढ़ाइए, वो भी इनको काफ़ी प्रिय हैं। तो ऐसे करके आप पूजन सामग्री रखिए और पंचमेवा यदि आपको मिलती है तो पंचमेवा रखिए उनके प्रसाद के लिए। और पंचमेवा नहीं है तो कोई भी सफ़ेद वस्तु जैसे कि पेठा हो गया तो या दूध से बनी हुई वस्तुएं भी आप रख सकते हैं, क्योंकि बाबा भोलेनाथ को सफ़ेद चीज़ें काफ़ी प्रिय हैं। और जब भी आप माता गौरा पार्वती का तिलक कर रहे हैं तो उनको कुमकुम से तिलक कीजिए, इससे आपको माता गौरा की भी कृपा प्राप्त होगी। और मंगलवार के दिन यानी कि सावन का जो मंगलवार का दिन होता है, माँ मंगला गौरी का भी व्रत किया जाता है। कुंवारी कन्याएं और सुहागिन स्त्रियां दोनों ही इस व्रत को करती हैं। कुंवारी कन्याएं अपने अच्छे घर वर के लिए इस व्रत को करती हैं और सुहागिन स्त्रियां अपने अखंड सुहाग के लिए और सुख समृद्धि के लिए इस व्रत को करती हैं। तो यदि आप मंगलवार का व्रत भी कर सकते हैं तो यह व्रत भी आप ज़रूर करें। तो इस व्रत को कितना करना है ये मैं बताती हूँ कि देखिए, वैसे तो अब की बार सावन के पाँच सोमवार पड़ रहे हैं। यदि आप पाँच करना चाहते हैं तो पाँच सोमवार के व्रत भी आप कर सकते हैं। यदि आपकी श्रद्धा है, सामर्थ्य है और आपका जो स्वास्थ्य है वो ठीक है तो आप पांच व्रत कीजिए। और यदि आप पांच व्रत नहीं कर सकते तो आप एक व्रत शुक्ल पक्ष का कर लें और एक व्रत कृष्ण पक्ष का कर लें, तो आप दो व्रत भी कर सकते हैं। अब बारी आती है कि कौन-कौन इस व्रत को कर सकते हैं। तो देखिए, यदि पुरुष हैं, कुंवारी कन्याएं हैं और सुहागिन स्त्रियां सभी इस व्रत को कर सकते हैं। पुरुष अपने व्यापार को, नौकरी को, अपने पुत्र को, पुत्रादि को संपन्न करने के लिए, वृद्धि करने के लिए भी इस व्रत को करते हैं। कुंवारी कन्याएं अपने अच्छे घर और वर के लिए भी इस व्रत को करती हैं और सुहागिन स्त्रियां अपने घर परिवार में सुख समृद्धि के लिए और अखंड सुहाग की प्राप्ति के लिए, संतान प्राप्ति के लिए भी इस व्रत को करती हैं। तो आप सभी इस व्रत को कर सकते हैं। और यदि आप सोलह सोमवार व्रत करने की सोच रहे हैं तो सावन के महीने में इस व्रत को आप शुरू कीजिए, इससे आपको मनवांछित फल अवश्य मिलेगा। तो देखिए, बाबा भोलेनाथ की जो पूजा है वो प्रदोष काल में की जाती है। आप सुबह एक बार इस पूजा को कर लें और यदि सुबह किसी कारणवश आप इस पूजा को नहीं कर पाए हैं तो शाम के समय सूर्यास्त के बाद इस पूजा को करने का उत्तम फल आपको मिलता है। तो आप पूजा शाम के समय कीजिए सूर्यास्त के बाद, और पूजा करने के बाद आप कोई भी एक अन्न ग्रहण कर सकते हैं यदि आपने व्रत किया हुआ है। एक अन्न में आप कोई भी चीज़ ले सकती हैं, चावल की या सेवई की खीर आप बनाकर खा सकती हैं, क्योंकि सफ़ेद रंग की वस्तुएं बाबा भोलेनाथ को अत्यधिक प्रिय हैं। तो यदि आप कोई आटे की, कोई पूरी पराठा भी बनाकर खा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि खीर ही आपको बनानी है, लेकिन आपको नमक का प्रयोग है वो बिल्कुल भी नहीं करना है, मीठे का प्रयोग ही आपको करना है। और इस व्रत में एक समय आप भोजन कर सकते हैं, यानी कि मीठा आप खा सकते हैं। सुबह आप अपनी पूजा अर्चना के बाद दूध, चाय या फलहार जो भी आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और यदि आपने घर पर ही पूजा की है तो आप काफ़ी कुछ चढ़ाते हैं पूजा में, तो आप इस पूजन सामग्री का क्या करें, जो भी आपने पूजा में जल चढ़ाया हुआ है तो उस जल को तो आपके पास कोई पौधा है तो आप उस पौधे में डाल दें। कोशिश करें कि तुलसी का पौधा ना हो, तुलसी के पौधे में आपको यह पूजन सामग्री नहीं डालनी है। और यदि आपके पास स्पेस है तो थोड़ा सा आप खोदकर इस सामग्री को उधर भी रख सकते हैं, पर आपको ये सामग्री किसी के पैरों में और या कोई ऐसी अछूत की जगह पर आपको नहीं रखनी है जिससे कि कोई आपको दोष लगे। तो इस तरह से आप सावन के सोमवार के व्रत आप कर सकते हैं। तो माहवारी यदि आपको आ गई है, व्रत किया हुआ है आपने और आपकी डेट आ गई है उस समय, तो आप सुबह आपने व्रत कर लिया और हो सकता है कि दोपहर में आ गई आपको, तो आप शाम को पूजा ना करें, उस समय आप व्रत करें। और जिस समय आप व्रत को खोलती हैं, यानी कि पूजा के बाद आप व्रत को खोलती हैं, तो उस समय आप मीठा भोजन कीजिए, पूजा आप ना करें। और यदि आपने सोमवार के सभी व्रत करना चाहते हैं, यानी कि सावन के पांचों व्रत आप करना चाहती हैं और आपने दो व्रत कर लिए हैं और तीसरे व्रत पर आपकी डेट आ चुकी है, तब आप क्या करें, तो उस समय आप नहा धोकर आप व्रत का संकल्प ले लें, व्रत करें। मन ही मन आप ओम नमः शिवाय, महामृत्युंजय मंत्र, पंचाक्षरी मंत्र, जो भी आपको बाबा भोलेनाथ का मंत्र याद है, आप व्रत वाले दिन इस मंत्र का आप जाप करती रहें और शाम के समय आप अपने व्रत को खोल लें, पूजा आप ना करें। तो ऐसे भी करके आप अपने व्रत को पूरा कर सकती हैं। तो इस तरह से आप अपने व्रत को पूरा कीजिए। तो उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि इस तरह से आपको जानकारी मिली है, आपको ज़रूर पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। मिलती हूँ आपसे एक ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।